नमस्कार आप देख रहे हैं 4PM और मैं हूँ आपके साथ निधीतिवारी जबसे ये लिस्ट जारी हुई है एंकर्स की और एलान किया गया है कि इनकी किसी भी शो में विपक्षी गडबंधन का कोई भी नेता शामिल नहीं होगा इनको इंटर्व्यू नहीं देगा तब ही से ये सारे एंकर हाय तौबा मचा रहा है कोई ट्वीट कर रहा है तो कोई इस मसले पर पूरा का पूरा शो ही कर दे रहा है कोई अपने आपको विक्टिम दिखाने की कोशिश कर रहा है तो कोई कुछ और कह रहा है इस पर रवीश कुमार ने इन एंकरों को तकड़ा जवाब तो क्या कहा है रवीश कुमार ने आगे आपको बताऊंगी लेकिन पहले आपको एक एक करकी बताते हैं कि इन एंकरों ने कहा क्या है वैसे तो सारे कि सारे एंकर्स इतने नाराज हैं कि सीधे-सीधे धमकी ही दिये जा रहे हैं लेकिन इन सब में सबसे ज़्यादा नाराज ज अपने चैनल पर ललकारते हुए कहा कि मैं डरता नहीं हूँ आप लोगों से चीक चीक कर कहा कि हम मरे नहीं जा रहे हैं मैं खुद नहीं मरा जा रहा है इन फेक और स्टुपेड नेताओं को बुलाने के लिए मरी शंकर जैसे नेताओं को बुलाने के लिए और आपके जैसे स चिला चिला कर अर्नब गुस्वामी ये सारी बाते कह रहे थे तो अर्नब गुस्वामी की बात अब आते हैं सुधीर चोधरी पर तो इन्होंने भी अपना शो इसी मुद्दे पर किया और इन्होंने तो अपने शो की शुरुवात जो है उस गाने से की जो की जो था कि जो खुद सुनना चाहते हैं हमसे और आजाद भारत के तिहास में ऐसा पहली बार हुआ है इस तरह से जो लोकतंतर पर प्रहार किया गिया है ये सतोरों ने अपने शो में किया और फिर ट्वीट करते हुए क्या लिखा वो भी देखिए ट्वीट कर लिखा कि इंडिया गडबंध की सरकारे हैं जब लालच परसकार और फायार भी काम नहीं आए तो अब भाहिशकार भारत के मीडिया को अब पूरी ताकत और एकता के साथ इसका जवाब देना चाहिए ये बहुत खतरनाक सिती है तो इस तरह से ये क्या कहा है सुधीर चौधरी ने कि ये आजाद भारत के पहली बार हुआ है और ये भी कह रहे हैं कि हमने चरण चुमबक बनने से इंकार कर दिया इसलिए हमारा वहिशकार हो रहा है बलकि असल में ये चरण चुमबक है इसलिए इनका वहिशकार हो रहा है ये कह रहे हैं कि आदे भारत में घडबंधन की सरकारे हैं ठीक है आप उ अमन चोपड़ा वही हैं जो सबसे ज़ादा नफरत फेलाते हैं कई बार इनके शोष को लेका सुप्रीम कोर्ट फरतकार लगा चुका है कई बार इनके पर F.I.R. भी हो चुकी है लेकिन ये लोग सुधरने का नाम नहीं लेते और कुछ इस तरह से इन्होंने अपने शोष की ना करें सत्ता पक्ष से कोई सवाल नहीं करना है विपक्ष अगर यह कदम उठा दे तो उनको जो है कह रहा है कि उनसे कड़वे सवाल ना किये जाए इसलिए विपक्ष ने ऐसा कदम उठाया है खेर अब आते हैं रुबीका लियाकत पर तो रुबीका का भी ये ट्वीट इन्होंने क्या लिखा है कि इसे बैन करना नहीं, इसे डरना कहते हैं, इसे पत्रकारों का बहिश्कार नहीं, सवालों से भागना कहते हैं, आपको आदत है हां में हां मिलाने वालों की, वो ना कल किया था, ना आगे करूंगी, बैन लगाने की हिम्मत उननेताओं पर लगाई जब बीजेपी पर कोई सवाल उठा देता है और आब ये कह रही है कि हाँ मिलाने वालों की आदत है इन लोगों को क्या बीजेपी को नहीं है इस तरह की बाते ये सारे एंकर्स कर रहे हैं कि हमारे सवाल तो बैलेंस होते हैं और हम से डर कर इंडिया गडबंधन ने ये कदम उठाया है तो ये सारे एंकर वो विपक्ष के इस कदम को मीडिया की आजादी पर खत्रा बता रहे है लेकिन जो आपको सच नहीं बोलने दे रहा, जो आपको सच पूछने नहीं दे रहा जो प्रेस कॉंफरेंस में यकीन नहीं करता, उससे मीडिया की आजादी को खत्रा नहीं है मीडिया को खत्रा उनसे है जो सत्ता से बाहर है, जिनके पास पावर नहीं है खत्रा उनसे है जिनकी क्लास रोज एंकर लेते हैं जिनने स्टूडियो में बुला का जलील करते हैं जिनके जवाब म्यूट कर दिये जाते हैं अरे ये बॉयकॉट नहीं बलकि शिकायत है आप बराबर का मैदार नहीं देते आप सरकार की जगा विपक्ष में बैठे लोगों से सवाल करते हैं आखिर किस देश में ऐसा होता है कि पत्रकार विपक्ष से सवाल पूछता है परंपरा तो ये है कि मीडिया और विपक्ष मिलकर सत्ता से सवाल करते हैं लेकिन यहां तो बिलकुल ही उल्टा है ये जो है विपक्ष अगर सत्ता से सवाल करता है तो मीडिया वाले म्यूट कर देते हैं खुछ सवाल पूछते रही है तो आखिर करे तो करे क्या और इसी को लेकर जो है बीजेपी ने भी सपोर्ट करते हुए एक ट्वीट भी कर दिया है और इंडिया के इस कदम को घोर निंदनिय बताया है कि जो उन्होंने मीडिया के कुछ एंकर्स को बैन किया है तो क्या बीजेपी ये भूल गई कि इस बॉइकोर्ट की शुरुवात तो उन्होंने ही की थी 2014 में बीजेपी ने एंडि टीवी का भाईशकार करने का एलाद कर दिया था और अडानी के एंडि टीवी खरीदने से पहले इस पूरे चैनल का बीजेपी ने की थी और अब जो है दुहाई दे रहे हैं लोगतंत्र की और इसको घोड निंदनी बता रहे हैं फैर ये जो एंकर्स हैं जो चीक चीक कर कह रहे हैं लोगतंत्र की दुहाई दे रहे हैं तो वहीं बीजेपी भी इस तरह की बाते कर रहे हैं तो इसी को लेकर जो है रवीश क को मारने रैंकरों को और बीजेपी को भी तगड़ा जवाब दिया है और क्या कहा है देखिए ट्वीट करते वे उन्होंने लिखा हुआ है कि साथ साल बहिशकार जेला है साथ घंटे भी नहीं हुए ऐसा लग रहा है कि कल प्रधान मंतरी जी पहली बार प्रेस कॉंफरेंस कर ही देंगे प्रेस की आजादी की रक्षा के लिए जहां ये सारे लोग सवाल पूछते नजर आएंगे उसके बाद ये सारे लोग सना इर्शाद मट्व से इसके लिए माफी मांगने भी जाएंगे फोटो पत्रकार दानिश सिद्ध्की के मारे जाने के बाद दो शब्द न विपक्ष को अपनी हर रैली में जनता को बताना चाहिए कि अगर वो ये काम नहीं करता है तो लोकतंद्र के भविश को लेकर गंभीर नहीं है तो रविश कुमार ये सवाल उठा रहे हैं कि जब जो सरकार है वो खुद मीडिया को नीचे दिखाने का काम करती है तमाम पत्रकारों को जेल भेजने का काम करती है उन पर केस करती है तमाम पत्रकार ऐसे हमने देखे हैं तो इसको लेकर रविश कुमार कह रहे हैं तब तो य सुना था कि सत्ता पक्षिस से सवाल करने वालों को बहादूर कहते हैं पर ये लोग तो विपक्षिस से सवाल करने पर खुद को बहादूर बता रहे हैं बताईए इस तरह से चीक चुला रहे हैं कि पूछिए ही मत खेर आपकी इस खबर पर क्या रहा है हमें कमेंट बॉक्स म के लिए देखते रहिए फॉर पीम न्यूज नेट वर्क नमस्कार के लिए भंट के लिए भंट